दोस्तों, अगर आपके पास भी ई श्रम कार्ड है तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को गवर्नमेंट की एक ऐसी स्कीम के बारे में बताने वाला हूं जिसके लिए अगर आप अप्लाई कर देते हो तो आपको बिना कुछ किए गवर्नमेंट की तरफ से महीने के तीन हजार रुपए पेंशन के तौर पे दिए जाएंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, और मैं आप सभी को बताता हूं कि वो कौन सा स्कीम है जिसमें कि आप अपने ई श्रम कार्ड के द्वारा अप्लाई कर सकते हो और गवर्नमेंट से फ्री में घर बैठे पेंशन के तौर पर महीने का तीन हजार रुपए प्राप्त कर सकते हो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगता है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी को बताता हूं कि गवर्नमेंट की वो कौन सी स्कीम है जिसके लिए आप अप्लाई करके महीने का तीन हजार रुपए बहुत ही आसानी से पेंशन के तौर पर प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक ब्राउजर ओपन कर लिया है। आप जो भी ब्राउजर यूज करना चाहते हो उसको यूज कर सकते हो अपने मोबाइल फोन में या फिर अपने लैपटॉप या पीसी में। मैं यहाँ पे अभी क्रोम ब्राउजर का यूज कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपको सर्च बार में जाना है और सर्च बार में जाके आपको सर्च करना है ई श्रम। मैं आप सभी को यहाँ पे सर्च करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने लिख दिया ई श्रम, ठीक है। यहाँ पे आप देख लो ध्यान से, मैंने यहाँ पे लिख दिया ई श्रम, ठीक है दोस्तों। तो आपको यहाँ पे ई श्रम सर्च कर देना है और ई श्रम सर्च करने के बाद आपको इंटर पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप ई श्रम सर्च कर दोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ई श्रम का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको सबसे ऊपर दिख जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसी पोर्टल पे आपको ओपन कर लेना है इस पोर्टल को, और इसको जो ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे ओपन करूंगा ई श्रम का ऑफिशियल पोर्टल जो है खुल जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप जब थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है for pension of three thousand month register on Mandhan dot in. तो आपको क्या करना है, इस पे रजिस्टर करना पड़ेगा तीन हजार रुपए पेंशन के लिए। तो मैं अभी यहाँ पे क्या करता हूँ, इस लिंक जो है इस पे क्लिक कर देता हूँ। तो आपको भी इसी लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे अब आप जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो एक दूसरा पोर्टल खुल चुका है और यहाँ पे आपको बहुत ही ज्यादा अब ध्यान देना है, क्योंकि आप थोड़ा भी मिस्टेक करोगे तो इस स्कीम के लिए आप रजिस्टर नहीं कर पाओगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे आप देख सकते हो एक सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाता है। इस वाले बटन पे आप जैसे अपना कर्सर ले जाओगे या फिर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। इनमें से जो दूसरा ऑप्शन है आपका न्यू इनरोलमेंट का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे और ओके पे क्लिक करोगे तो एक और नया पेज खुल जाएगा जहां पे आपको रजिस्टर करना है। और यहाँ पे आपको अब बहुत ही ध्यान से देखिए, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है पेज नया खुल चुका है और ये फॉर्म सा जो है ये खुल चुका है। और यहाँ पे आज जैसे ही खुलेगा वैसे ही आपसे पूछेगा कि क्या आपके पास ई श्रम कार्ड है, तो आपको यस पे क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इनरोलमेंट फॉर्म भरना है। तो यहाँ पे आपको अपना पर्सनल डिटेल देना है, जैसे कि आपका यूएन नंबर, मतलब कि आपका जो ई श्रम कार्ड का नंबर होता है वो नंबर यहाँ पे लिखना है, आपके ई श्रम पे लिखा होगा वो। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखना है, फिर आपको अपना आधार नंबर लिखना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप आधार नंबर लिख के वेरीफाई पे क्लिक करोगे तो आपका आधार कार्ड वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिखना है, उसके नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और फिर दोबारा से वेरीफाई पे क्लिक करना है, ठीक है, वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद आपको अपना जेंडर यहाँ पे अपने आप आ जाएगा, नहीं फिल करना है, ठीक है। उसके बाद आपको अपना एड्रेस फिल करना है यहाँ पे, जैसे कि आपका स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे आपका पिन कोड, ये सब आपको सिलेक्ट कर लेना है अच्छे से ध्यान से। उसके बाद आपको अपनी कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है कि आपकी कौन सी कैटेगरी है। साथ में ही आपका ऑक्यूपेशन क्या है ये सिलेक्ट कर लेना है, आप क्या काम करते हो। उसके तहत यहाँ पे आप देख सकते हैं whether member beneficiary of NPS, ESIC और ईपीएफओ, कि आपका पीएफ कटता है या फिर आपका ईएसआई कटता है। तो अगर आपका कटता है तो आपको यस कर देना है और नहीं कटता है तो आपको नो कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको पूछा जाता है कि क्या आप टैक्स पेयर हो, तो अगर आप पे करते हो तो यस कर देना है और नहीं करते हो तो नो कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो यस का टिक का बटन दिख रहा है इस पे आपको टिक कर देना है और टिक करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। अब जैसे ही आप इस फॉर्म को सबमिट करोगे, इसके बाद दोस्तों सेकंड स्टेप में आपको अपना बैंक डिटेल और नॉमिनी डिटेल डालना है। नॉमिनी आप किसी को भी बना सकते हो, अपने माता पिता को, भाई बहन को, या फिर अपने वाइफ को, या हस्बैंड है आपके तो हस्बैंड को, किसी को भी बना सकते हो। उसके बाद एक फॉर्म आएगा, वो फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उस फॉर्म को फिल करना है जो भी उसमें मांगे, और उसको दोबारा से अपलोड कर देना है। जेपीजी में आप अपलोड कर सकते हो फोटो खींच के, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा होगा 5 नंबर पे। तो यहाँ पे दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आपकी उम्र जितनी भी है उसके हिसाब से आपका पेमेंट कटेगा, और जब तक आप 60 साल के नहीं हो जाते तब तक आपसे जो है महीने का कुछ पेमेंट लिया जाएगा। जैसे कि अगर आपकी उम्र 19 साल से 30 साल है तो आपसे पर मंथ का आपके अकाउंट से जो है 55 रुपए कट जाएगा और 55 रुपए गवर्नमेंट अपने तरफ से मिलाएगी। इतना मिला के और फिर जब आप 60 साल के हो जाओगे तो बिना आपके कुछ किए गवर्नमेंट महीने का आपको 3000 रुपये जो है पेंशन के तौर पे देगी। तो दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही अच्छा स्कीम है। अगर आप 60 साल के जब हो जाते हो और आपके पास पैसा या इनकम आने का कोई जगह नहीं है तो यहाँ से आपको गवर्नमेंट की तरफ से पेंशन के तौर पे 3000 रुपये मिलता रहेगा और आपसे ज़्यादा पेमेंट भी नहीं लिया जा रहा है, सिर्फ 55 रुपए का पेमेंट है। और अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो ये पेमेंट कम भी हो जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप जिस भी अकाउंट से इसको करोगे उस अकाउंट से ऑटोमेटिक पेमेंट जो है कट जाएगा पर मंथ। और यहाँ पे आपको डाउनलोड कार्ड कर लेना है, मतलब कि जब आप पेमेंट कर दोगे तो उसके बाद जो है आपका एक कार्ड निकल जाएगा। जैसे कि आपका यूएन कार्ड होता है, ई श्रम कार्ड होता है, वैसे ही आपका कार्ड निकल जाएगा। उस कार्ड को आपको संभाल के रखना है, आप उसे फोन में सेव करके भी रख सकते हो या फिर किसी ग्राहक सेवा केंद्र से जाके उसे निकलवा भी सकते हो। तो दोस्तों यही स्कीम है गवर्नमेंट का, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा स्कीम लगा। कोई ज़्यादा पेमेंट भी नहीं लिया जा रहा है आपसे और ये गवर्नमेंट की तरफ से है तो ये सिक्योर भी है, आपको आगे जाके कोई प्रॉब्लम नहीं होना इसमें। और सिर्फ पचपन रुपये या फिर आपकी उम्र थोड़ी ज़्यादा है तो इससे कम में ही जब आपकी उम्र साठ साल की हो जाएगी तो आपको तीन हज़ार मंथली बहुत ही आसानी से मिल जाएगा बिना कुछ किए। तो दोस्तों ये स्कीम कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा स्कीम लगा। स्कीम अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है या फिर अगर आप इस स्कीम के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो आप मेरे को कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसके बारे में आपको बाकी और कोई जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं तो बता दूंगा। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।